हेलो एवरीवन, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में BIOLOGY WITH SHUBHENDRA KUMAR। तो आज हम डिस्कस करेंगे, थोड़ा सा डिफरेंट टॉपिक है, शायद आपने सोचा भी नहीं होगा कि मैं ये टॉपिक लेके आऊँगा, पर मुझे लगता है इसके बारे में भी डिस्कस हमें करना चाहिए। जैसा कि आप देख रहे हैं कि एक COVISHIELD और दूसरी है कोवैक्सीन। कोवैक्सीन दो vaccine के बारे में आप ज़रूर जानते होंगे और जो इस टाइम लग रही हैं, हालांकि दोनों तो नहीं लग रही हैं, एक इसमें से लग रही है ज़्यादा, वो भी आगे हम डिस्कस करेंगे। पहली वाली COVISHIELD और दूसरी वाली कोवैक्सीन। मेरा नाम, मेरी ग्रेजुएशन, मेरा टीचिंग एक्सपीरियंस जो भी है सब आपके सामने, सब कुछ आप जानते हैं। और मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी करते रहें। तो हम आगे lecture को कंटिन्यू करते हैं यहाँ से। तो इससे पहले एक क्वेश्चन पूछा गया था कि who is the father of botany and zoology. तो मैंने इसका क्लासिफिकेशन भी कर दिया था, यानी कि डिवाइड भी कर दिया था, पॉइंट भी दे दिया, वनस्पति विज्ञान और जंतु विज्ञान, यानी बॉटनी और जूलॉजी। तो आंसर जो करेक्ट आंसर आया था वो दो बच्चों ने दिया, एक पहला श्वेता भारती और दूसरा मनोरमा सिंह। नेक्स्ट, मैंने उनकी स्लाइड भी लगा के रखी है, ये आपके जो हैं आप देख सकते हैं, यहाँ पर जो पहली जो स्लाइड लगी हुई है ये थियोफ्रास्टस की है, थियोफ्रास्टस की है, और दूसरी वाली है एरिस्टोटल की, दूसरी वाली है एरिस्टोटल को की, और इनको अरस्तु हिंदी में कहते हैं, ठीक है, एरिस्टोटल इंग्लिश में उसको प्रोनाउंशिएट किया जाता है। आगे बढ़ते हैं हम, यहाँ पर सबसे पहले हम बात करेंगे कि developer कौन है। सबसे पहले हम बात करेंगे developer कौन है इन वैक्सीन्स का। तो पहला आपका आ जाता है developer में, यानी कोवैक्सीन के बारे में, has been developed by Hyderabad based, based है ये भारत बायोटेक इंटरनेशनल लिमिटेड, यानी इन्होंने इसको डेवलप किया in association with Indian Council of Medical Research, यानी ICMR। अभी मैंने इमेजेस भी लगा के रखी हैं, उससे ज़्यादा आपको क्लियर हो जाएगा। तो यहाँ पर and the National Institute of Virology, यानी इस इन लोगों ने, जैसे कि हैदराबाद बेस्ड भारत बायोटेक है और ICMR है और एनआईवी है, इन्होंने इसको क्या किया है, इसको डेवलप किया है। और यहाँ पर अगर हम बात करें, ये कोवैक्सीन की बात है, ये बात है कोवैक्सीन की। और इसके बाद COVISHIELD की जब हम बात करते हैं तो COVISHIELD में COVISHIELD has been developed by Oxford AstraZeneca and is being manufactured, manufactured by the Serum Institute of India, यानी सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया के द्वारा ये मैन्युफैक्चर किया गया है। लेकिन डॉक्टर क्या कहते हैं इसके बारे में, यानी COVISHIELD के बारे में क्या कहते हैं? डॉक्टर्स आर म्यूलिंग, म्यूलिंग का मतलब होता है कि विचार करना, विचार कर रहे हैं over the need for a booster dose for COVISHIELD as well considering the fact that the elderly and people with Comorbidities may not be producing the desired immunity response to the Delta variant. यानी डॉक्टर इस पर भी विचार कर रहे हैं कि जो COVISHIELD है ये कैसे इसको और ज़्यादा इसको बूस्ट किया जाए कि ये डेल्टा वेरिएंट के लिए भी ज़्यादा पावरफुल हो, यानी डेल्टा वेरिएंट पर भी ये वर्क करे। ठीक है, तो एक यहां से दोनों के बारे में बताता हुआ चल रहा हूं मैं, कोवैक्सीन के बारे में भी और COVISHIELD के बारे में भी बताता हुआ चल रहा हूं। जहां पर आपने देखा कि इसको हैदराबाद आ, में भारत बायोटेक इंटरनेशनल है वहां पर, और ICMR के द्वारा और I N I sorry N I V के द्वारा, यानी institute of virology, national institute of virology के द्वारा ये डेवलप किया गया। यानी ये कोविश-, कोवैक्सीन के बारे में था और COVISHIELD को ऑक्सफोर्ड एस्ट्राजेनेका, और इसे मैन्युफैक्चर जिसने किया, मैन्युफैक्चर का मतलब जिसने बनाया है, मैन्युफैक्चर का मतलब जिसने बनाया है, तो serum institute of India, serum institute of India ने इसको बनाया है। तो डॉक्टर अभी विचार कर रहे हैं कि कैसे इस, इसको और ज़्यादा बूस्ट किया जाए। तो ये जो डेल्टा वेरिएंट आने वाला है, जिसको अभी नवंबर के लिए देखा गया था कि हाँ, लेकिन हालांकि अभी कुछ ऐसा, आ, रिजल्ट देखने को नहीं मिल रहा है, बाहर देखने को मिल रहा है, तो उसको, उसके बारे में थोड़ा सा एक अलग चीज़ हो गई। अभी हमें मतलब पूरा वर्ल्ड वाइड ये देखने को नहीं मिल रहा है। तो डेल्टा वेरिएंट जो है ये कितना ज़्यादा पावरफुल है, कितना ज़्यादा पावरफुल है, उसके लिए ये कर रहे हैं कि उसको बूस्ट कर रहे हैं, बूस्ट करने में लगे हुए कि COVISHIELD को और ज़्यादा बूस्ट कर दिया जाए तो जिससे ये और भी ज़्यादा कार्य करे, किसके लिए, डेल्टा वेरिएंट के लिए। और डेल्टा वेरिएंट आप अच्छी तरह से जानते हैं कि डेल्टा वेरिएंट क्या है। अब देखिए यहाँ पर मैंने चारों इमेजेस लगा के रखी हैं। पहला है, अ, ICMR की, ICMR, दूसरा ये वाली ICMR की है, फिर इसके बाद भारत बायोटेक, फिर इसके बाद एस्ट्राजेनेका, फिर इसके बाद सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया। ये चारों इमेजेस लगी हैं, आप चारों को देख सकते हैं कि हाँ ये दिखने में कैसी बिल्डिंग दिखती है। ठीक है, हालांकि ये न्यू दिल्ली में है, हालांकि ये न्यू दिल्ली में है। अब देखिए हम बात करते हैं कि टाइप ऑफ vaccine, vaccine किस टाइप की है, ये vaccine किस टाइप की है, तो इस पर हम चर्चा कर लेते हैं कि कौन से टाइप है। Covaxin is inactivate viral vaccine. Inactivate का मतलब ये होता है कि ये बॉडी के अंदर जाने पे, बॉडी के अंदर जाने पे ये डिजीज को कॉज नहीं करती, यानी उस डिजीज को कॉज नहीं करती, बट हाँ हमारे इम्यून सिस्टम को इंफॉर्मेशन दे देती हैं कि क्या होने वाला है, आप उसके लिए तैयार रहिए, उस चीज़ की ये इंफॉर्मेशन उस तक ज़रूर पहुंचा सकते हैं। आप ये भी कह सकते हैं कि उसे एक हिसाब से टीच कर देती है या पढ़ा देती है कि हाँ ऐसा होने वाला है। This vaccine is developed by whole virion. ठीक है, वायरस, वायरियन, वायरियन का मतलब होता है छोटे छोटे वायरस के छोटे छोटे पार्टिकल्स को विरियन कहते हैं। ठीक है, यहाँ पर जो ये वर्ड लिखा हुआ है, हम्म, ये कहाँ गया मेरा कर्सर, ये होल विरियन, ये वाला वर्ड जो लिखा हुआ है, विरियन का मतलब होता है कि वायरस के छोटे-छोटे पार्टिकल्स, वायरस के छोटे-छोटे पार्टिकल्स को विरियन कहते हैं। Inactivate Vero cell derived technology, they contain inactivated virus, viruses which can not infected a person. देखिए क्या कह रहा है, ये इनएक्टिवेट वायरस होते हैं, यहां पर inactivate virus which can not, which can not infect a person. ये किसी पर्सन को, किसी व्यक्ति को ये इन्फेक्शन नहीं करते, यानी इन्फेक्ट नहीं करते, प्रभाव नहीं डालते उन पर, but still can teach, still can teach the immune system. But ये हमारे इम्यून सिस्टम को बता देते हैं, यानी उसे पूरा का पूरा इंफॉर्मेशन दे देते हैं to prepare a defence mechanism against the active virus. ये उसको बताते हैं, हमारे इम्यून सिस्टम को ये बताते हैं, उसे पढ़ाते हैं या टीच करते हैं कि आप इस चीज के लिए तैयार रहिए, बाहर ये वायरस है और उस ये वायरस आपकी बॉडी पर भी अटैक कर सकता है। इस चीज के लिए वो पहले से, यानी कि आप भी कुछ ऐसे कभी-कभी कि हाँ सामने से अटैक होने, मैच खेल रहे हैं, सामने से अटैक होने वाला, यानी आपको सिक्स मारना ही मारना है, है ना। वैसे पहले से ही वो, अगर वो सिक्स मारने की पोजीशन में है तो वो पहले से ही प्रिपेयर हो जाता है कि मुझे इस बॉल पे छह रन मारने। अब लास्ट बॉल पे अगर छह रन चाहिए तो कोई सिंगल लेने का प्रयास थोड़ी ना करेगा, वो अपनी पूरी ताकत झोंकेगा और सिक्स यानी छक्का मारने का ही प्रयास करेगा। तो वही चीज़ है, पहले से ही एक्टिवेट रहते हैं, तो वो, वो भी प्लेयर पहले से एक्टिवेट हो जाता है बिल्कुल कि हाँ अब मुझे मारना है, अब मुझे मारना है, ठीक है। तो यहाँ पर पहले से ही उसको प-, बता दिया जाता है कि हाँ ये जब इनएक्टिवेट वायरस डाला गया तो एक प्रकार से इंफॉर्मेशन दी जा रही है हमारे इम्यून सिस्टम को कि आप रेडी रहिए, ऐसे वायरस बाहर हैं वो बॉडी में एंटर कर सकते हैं और बॉडी पर आक्रमण कर सकते हैं, ठीक है, या प्रभावी हो सकते हैं या इन्फेक्ट कर सकते हैं। These convention, conventional vaccine have been in use for decades, यानी ये अभी नहीं, कई सैकड़ों, सैकड़ों सालों से, कई दशक से, कई दशक से ये इस्तेमाल की जा रही है। सैकड़ों सालों की हालांकि नहीं बात करता मैं, तो, अ, डिकेड्स का मतलब कई दशकों से इस्तेमाल की जा रही हैं। Now they are vaccine for some other diseases as well which are made using the same technology, यानी ऐसी ही टेक्नोलॉजी को यूज करके, कौन सी टेक्नोलॉजी, यानी जिसमें वायरस को, किसी भी वायरस को इनएक्टिवेट फॉर्म में रखा जाता है, इनएक्टिवेट फॉर्म में रखा जाता है। जैसे रैबीज का जो इंजेक्शन लगता है तो रैबीज के वायरस से ही, रैबीज के बैक्टीरिया या वायरस से ही क्या किया जाता है, रेबीज के वायरस से ही उसको, उसी में से इंजेक्टेबल इंजेक्शंस बनाए जाते हैं और उसे vaccine कहते हैं। और vaccine को उस, किसी भी पेशेंट को जिसको काट लेता है या रेबीज होता है उसको वो लगाई जाती है, वो vaccine उसको लगाई जाती है, ठीक है। These disease, these disease are seasonal influenza, seasonal influenza के लिए, रेबीज के लिए भी हो सकता है, पोलियोमाइलाइटिस के लिए हो सकता है, पर्टुसिस के लिए हो सकता है एंड जापानीज एंसेफेलाइटिस के लिए भी हो सकता है। यानी ये ऐसे ऐसे हैं, ऐसे तो इनके लिए जो टेक्नोलॉजी यूज की जाती है वो सेम टेक्नोलॉजी का ही यूज किया जाता है, यहाँ पर सेम टेक्नोलॉजी यूज की जाती है। नेक्स्ट COVISHIELD। अब बात करते हैं हम COVISHIELD के बारे में। अभी तक जो बात हमने की पिछले वाले पेज पर, वो हमने कोवैक्सीन की बात की, वहां पर हमने कोवैक्सीन की ही बात की, हमने COVISHIELD की वहां पर कोई भी बात नहीं की। ये देखिए यहाँ पर ये लिखा कोवैक्सीन, ठीक है, यानी ये जो बातें थी ये कोवैक्सीन के बारे में थी। अब देखिए COVISHIELD के बारे में हम चर्चा करते हैं। COVISHIELD यहाँ पर, तो COVISHIELD has been prepared using the viral vector platform which is totally different technology. अब जो COVISHIELD जो बनाई जाती है vaccine, उसकी टेक्नोलॉजी बिल्कुल एकदम डिफरेंट है। तो डिफरेंट टेक्नोलॉजी क्या है, चलिए उसको भी समझाता हूं मैं। कह रहा है यहां पर, कलर चेंज कर लेता हूं तो आपको ज्यादा समझ में आएगा, है ना, तो व्हाइट कलर। तो यहां पर कह रहा है कि डिफरेंट टेक्नोलॉजी, एकदम डिफरेंट टेक्नोलॉजी से उसको बनाया जाता है। कौन सी डिफरेंट टेक्नोलॉजी है उसको भी, उसके बारे में भी हम पढ़ते हैं। कह रहा है यहां पर जो चिंपैंजी होता है, अब इसको क्या किया जाता है, चिंपैंजी के अंदर एडेनो वायरस, ठीक है, जो कॉमन इन्फ्लुएंजा वगैरह यानी कोल्ड वगैरह कॉज करता है, उसको इंसर्ट किया जाता है, ठीक है, एडेनो वायरस। अब इससे जो बना उसको कह दिया जाता है, इससे जो बना उसको कह दिया जाता है क्या, सी एच, क्या कहा जाता है, सी एच, ये देखिए C H A D O X. अब इसका मीन क्या है, अब सी एच जो डिफाइन करता है वो सीधा सीधा चिंपैंजी को, सीधा सीधा चिंपैंजी, यानी यहां पर लिखा है ए डी, मतलब ए डी आपका एडिनो वायरस हो गया। ये वायरस के बारे में डिस्कस कर रहा है, ये किसके बारे में, ये वायरस के बारे में डिस्कस कर रहा है, ठीक है, ठीक है, वो चिंपैंजी के बारे में, ठीक है। और इसके बाद जो आपका आता है आपका यहाँ पर ओ एक्स, ओ एक्स का मतलब है यहाँ पर ओ एक्स यानी ऑक्सफोर्ड, ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी, ठीक है, इसलिए ओ एक्स को भी ऐड किया जाता है। अब जो इसमें नंबर वन दिया है ये वेक्टर के फॉर्म में भी यूज किया जाता है, यानी वेक्टर एज अ वेक्टर की तरह भी इसको रखा जाता है, यानी जो कल्चर करते हैं कि हाँ नंबर वन था, नंबर टू था, नंबर थ्री था, कौन सा था, उस हिसाब से इसको वन टू थ्री करके इसका नाम दे दिया जाता है। मैंने इसके लिए सी एच के लिए मैंने क्या बोला, मैंने कहा चिंपैंजी है, देखिए आगे लिखा हुआ है इसके चिंपैंजी, एडिनो वायरस और ओ एक्स जिसका नहीं लिखा था वो मैंने Oxford, Oxford, O X Ford, Oxford, ये यूनिवर्सिटी है, ठीक है।
तो has been modified to enable it to carry the COVID nineteen spike protein. अब देखिए स्पाइक प्रोटीन, स्पाइक मीन्स कांटे होता है, स्पाइक मीन्स कांटे होता है। नीचे इसकी इमेज, इमेज लगी हुई है, ये देखिए ये एक स्पाइक प्रोटीन है into the cell of human, humans. Well the, uh, this cold virus is basically incapable of infecting the receiver but can very well teach the immune system to pre-, prepare a mechanism against such a, such viruses. अब ये क्या करता है, ये कोल्ड कॉज करता है, उसके साथ साथ हमारे इम्यून सिस्टम को ये भी टीच कर देता है, बता देता है कि आप, अ, इम्यून सिस्टम को इंफॉर्मेशन दे देता है कि पहले से ही प्रिपेयर रहिए, जो बात मैंने अभी पहले, पहले वाले में बोली आपकी। The, the exact technology was used to prepare vaccine for virus like Ebola. एक इबोला वायरस आया था, इबोला वायरस में भी इस टेक्नोलॉजी का यूज किया जाता है, ठीक है, कि स्पाइक प्रोटीन के माध्यम से इंसर्ट कराया जाता है। फिर अब बात आती है डोजेस फॉर्म की, कि डोजेस फॉर्म यानी कैसे उसका कौन सा डोज लगता है, कैसे क्या लगते हैं, उसके बारे में हम चर्चा कर रहे हैं। There is no difference between the two vaccine, यानी डोजेस फॉर्म तो सेम है, डोजेस फॉर्म सेम है, डोजेस फॉर्म में कोई भी डिफरेंस नहीं है। In terms of doses both of them are administered as 0.5 ml। अब ये कितना दिया जाता है, 0.5 ml in the upper arm region. ये देखिए यहां पर दिखा रहा है अपर आर्म रीजन, यहां पर अगर इसकी बात करूं मैं upper arm region, upper arm region में अगर इसकी मैं बात करूं तो ये आपका शो हो रहा है यहां पर, यहां पर ये देखिए upper arm upper arm region में यहां पर इसको लगाया जा रहा है। But the dosing schedule for the for both vaccine however varies. The second dose of Covaxin is scheduled after 4 to 6 weeks. अब देखिए यहां पर डिफरेंस इसमें हो जाता है। देखिए डोजेस फॉर्म में कोई भी वहां पर डिफरेंस नहीं है, 0.5 ml ही दोनों को दिया, दोनों का 0.5 ml। अब चाहे वो कोवैक्सीन हो, अब चाहे वो कोवैक्सीन हो या फिर या हो या फिर आपकी हो COVISHIELD, कोवी कोवी एस लिख देता हूं, ठीक है, कोवैक्सीन और या फिर हो आपकी COVISHIELD. आई बात समझ में, कोवैक्सीन या COVISHIELD हो तो उसको 0.5 ml में ही दिया जाता है। अब कह रहा कोवैक्सीन के लिए क्या होता है, जो सेकेंड डोज होता है, सेकेंड डोज जो होता है वो कितने 4 टू 6 वीक में लग जाना चाहिए, यानी 4 से 6 हफ्ते में वो लग जाना चाहिए। अरे टोटल मान लीजिए 1.5 महीने में आपका 45 दिन में ये टोटल हो जाना चाहिए, कितना 45 डेज में। लेकिन after first dose with, uh, while for COVISHIELD vaccine it is 84 days और twelve to sixteen weeks after the first dose. अब ये कह रहा है कि लगभग इसमें तीन महीने तक भी समय होता है, इसमें लगभग अप्रॉक्सीमेटली तीन माह तक समय होता है COVISHIELD में कि उसमें आप बीच में उसको लगवा सकते हैं। इसलिए अब ये भी मान सकते हैं आप कि आखिर COVISHIELD को ही ज़्यादा क्यों, आप, आप भी शायद आप अगर आपको याद होगा, अगर आपको पता होगा, नाम पढ़ा होगा तो आपको भी COVISHIELD लगी होगी। कोवैक्सीन बहुत ही कम ऐसे लोगों जो बहुत पहले लगवाई थी उनको कोवैक्सीन लग रही होगी, है ना, बाकी लोगों को अब COVISHIELD ही लग रही है। क्योंकि उसमें क्या है कि भाई अगर फोर टू सिक्स वीक मिल जाते हैं, यानी कि अगर आज किसी को लगा तो चार से छः हफ्ते बाद फिर उसको लगनी पड़ेगी, लगानी पड़ेगी। अब उसमें से जो आएंगे तो उनको फिर से प्रिपेयर होना, पहले से ही vaccine होनी चाहिए। अब इसमें क्या है, बारह से सोलह वीक मिल रहे हैं तो इसको ज़्यादा रिकमेंड किया गया क्योंकि इसमें टाइम मिल रहा है, तो टाइम ज़्यादा मिलेगा तो जो प्रोडक्शन है उसमें भी हमें हेल्प मिल जाएगी और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को ये लग पाएगी, और इसका शेड्यूल भी अच्छा है और टाइम भी अच्छा मिल रहा है, इसलिए हम इसको ज़्यादा रिकमेंड करते हैं। ठीक है, फिर इसके बाद जब हम बात करते हैं storage गाइडलाइन की कि कैसे इसका स्टोर किया जाता है, कैसे इसका स्टोर किया जाता है, तो यहाँ पर हम बात करते हैं storage की। तो storage guideline, storage guidelines में क्या कह रहा है कि बोथ, यहाँ पर देखिए कुछ ये भी स्टोर कर रही हैं, वैसे तो two to eight degree Celsius, two to eight degree Celsius यहाँ पर देखिए दिखाया गया है सेंटीग्रेड। अब COVISHIELD and COVAXIN can be stored at two to eight centigrade which is a household refrigerated temperature. आपके घर में जो अ, अ, वो रेफ्रिजरेटर है तो वो भी इतना टेम्परेचर तो वो भी रहता है, क्योंकि उसमें तो, उसमें भी आपकी जो बर्फ़ होती है वो भी तो जम जाती है। तो जब तक जीरो डिग्री सेंटीग्रेड नहीं होगा तब तक कहाँ, कहाँ तक वो बर्फ़ जम जाएगी। यानी कि मान सकता हूँ कि यहाँ पर zero to eight degree centigrade क्या होता है, हमारे फ्रीज का भी टेम्परेचर होता है। यानी हमें इसको फ्रीजर में नहीं लगाना है, हमें इसको फ्रीजर में बिल्कुल भी नहीं लगाना है, फ्रीजर के बाहर, फ्रीजर के बाहर टू टू एट डिग्री वहाँ का टेम्परेचर होना चाहिए, तो वहाँ पर हम उसको रखेंगे। ये देखिए ये कुछ रख रही हैं, यहाँ पर एक रेफ्रिजरेटर रखा हुआ है, एक इधर इस साइड में रखा हुआ है, एक ये, ये ओपन है और ये क्लोज है। ठीक है, तो ये क्लोज और ये वाला ओपन आपका है। ये कुछ vaccine या कोई सीरम वगैरह कुछ रख रही हैं, तो वही मैंने इमेज लगा के देखी कि कैसे उनको रखा जाता है। ठीक है, फिर एफिशिएंसी, यानी एफिशिएंसी का मतलब है कितना ज़्यादा ये प्रभावी है, यानी कितना प्रभावी है, कौन ज़्यादा कौन कम, इसके बारे में भी हम चर्चा कर लेते हैं। तो उस आधार पर भी हम देखते हैं, देखिए कौन ज़्यादा, अब इसी से आप समझ सकते हैं कि कौन ज़्यादा कौन कम प्रभावी होगा, जो कम टाइम में लग रही है या जो ज़्यादा टाइम में लग रही है, है ना। इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कौन ज़्यादा प्रभावी होगी। तो यहाँ पर जो फर्स्ट वाली है एफिशिएंसी की बात करते हैं, both the vaccines have shown more than satisfactory result ever since the inoculation.
started in India. अच्छा, जब ये स्टार्ट हुआ था तो दोनों के रिजल्ट ठीक ठाक आ रहे थे, दोनों के रिजल्ट ठीक ठाक आ रहे थे। The effectiveness of COVISHIELD vaccine nearly 90%, nearly कितना था, 90%, 90% इसके रिजल्ट आ रहे थे कि ये ठीक है, बढ़िया है, अच्छा काम कर रही है। 90% इसका रिजल्ट आ रहा था कि ये क्या कर रही है, 90% अच्छा काम कर रही है। कौन? COVISHIELD. कौन काम कर रही है? COVISHIELD vaccine. As per the global reports and COVAXIN 81%। और ग्लोबल रिपोर्ट क्या थी कि 81% according to the interim third phase trial result. Third phase के ट्रायल रिजल्ट के बाद 81% रिजल्ट कोवैक्सीन का दिखा, लेकिन COVISHIELD का दिखा 90%। तो इस हिसाब से आप अंदाजा लगा सकते हैं कि किसको ज्यादा रिकमेंड किया जाए। आपको इतना बताने के बाद आप ये जरूर कहेंगे कि जिसका बाकी होगा वो ये पूछेगा कि COVISHIELD है या कोवैक्सीन है, ठीक है, COVISHIELD है या कोवैक्सीन है। तो इस हिसाब से आप अंदाजा बिल्कुल लगा सकते हैं कैसे क्या होगा। दोनों ही डिफरेंट हैं, दोनों का जो डेवलप करने वाले वो भी डिफरेंट और दोनों का मैकेनिज्म बनाने का तरीका हर चीज़ अलग है, ठीक है। लेकिन कुछ चीज़ें सिमिलैरिटी जैसे जैसे storage वगैरह है तो ये सिमिलैरिटीज इसमें मिल जाती हैं। अब देखिए कुछ और भी जो डिफरेंस उसमें छूट गए वो यहाँ पर इंक्लूड कर दिया है मैंने, है ना, कुछ सेम सिमिलर हैं वहाँ से भी। अब यहाँ पर COVISHIELD और कोवैक्सीन, यहाँ पर COVISHIELD और देखिए यहाँ पर ये COVISHIELD और यहाँ पर COVAXIN। The intervals between first and second dose, कह रहा COVISHIELD का जो इंटरवल होगा तो वो किस, आ, कितने टाइम में होगा, तो कह रहा है कि 12 टू 16 वीक्स, और अभी मैंने बताया कि 4 to 6 weeks second weeks second dose, इसके लिए इसका सेकंड डोज लगेगा 12 to 16 week. Efficacy after second dose can vary from 70 to 90। अगर आपको दूसरा डोज लगता है तो थोड़ा सा वेरी कर सकता है, थोड़ा सा वेरी कर सकता है। This vaccine can be 78 to 95% effective after the second dose, लेकिन सेकेंड डोज में ये ज्यादा इफेक्टिव है, सेकेंड डोज में ये ज्यादा इफेक्टिव है, लेकिन ये सेकेंड डोज के बाद इसका इफेक्ट क्या हो जाता है, थोड़ा सा कम हो जाता है, इसका इफेक्ट थोड़ा सा कम हो जाता है, डिक्रीज हो जाता है, ठीक है। और इसमें भी वेरी कर जाता है और इसमें भी, ठीक है। तो people above 18 years of age can opt for this vaccine, ठीक है। जो 18 ईयर से ज्यादा है वो किसको ज्यादा ऑप्ट करते हैं, COVISHIELD को। 18 वर्ष से ज्यादा है वो ज्यादा इसको। This can be injected into people above 18 years of age, ठीक है। और इसमें भी ये ज्यादातर 18 वर्ष से ज्यादा ही लोगों को लगेगी, ठीक है। तो ऐसा नहीं है कि दोनों का इफेक्ट को, लेकिन यहाँ पर जब सेकंड फर्स्ट डोज में इतना ज्यादा इफेक्टिव नहीं होता, कहने का मतलब ये पढ़ा रही होती उस टाइम, लेकिन इसका होता है डायरेक्ट, इसलिए ये ज़्यादा अच्छे तरह से काम करती है। लेकिन सेकंड वाले में थोड़ा सा वेरी कर जाता है, लेकिन इसका इफेक्ट धीरे धीरे क्या, धीरे धीरे उसका नॉलेज बढ़ता जाता है और वो इफेक्ट अपना भी बढ़ाते जाते हैं। 78% टू 95% रिजल्ट उसमें आ जाता है।
ये देखिए, मैंने फिर से वही इमेज जो फर्स्ट वाली डिस्प्ले पे लगी थी, ये आपकी COVISHIELD और ये है आपकी कोवैक्सीन। इस पर लिखा भी हुआ भारत बायोटेक, भारत बायोटेक, इस पर भी लिखा है Serum Institute of India Private Limited नीचे, ठीक है, Serum Institute of Private Limited, Serum Institute of India Private Limited. तो हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर भी करते रहें। तो आज के क्वेश्चन की जब बारी आती है तो आज का जो क्वेश्चन है हमारा, तो कोरोना के लिए कौन सी जांच की जाती है, which test perform to identify the corona virus. मतलब आइडेंटिफाई करने का मतलब कि कौन सी ऐसी पैथोलॉजी की जाती है जिससे हमें ये आ, पता चल जाता है कि कौन कोरोना है या नहीं है। बट इसके साथ साथ आपको थोड़ा सा इसके बारे में भी बताना पड़ेगा कि उसका पूरा नाम, अगर कोई चीज़ बताते तो आप शॉर्ट में बताना, उसका पूरा नाम भी, जो जांच होती है इसके लिए उसका पूरा नाम भी आपको बताना पड़ेगा। और मिलते हैं नेक्स्ट lecture में। तो हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और अगर नहीं पसंद आता तो डिसलाइक भी कर सकते हैं, कमेंट भी करें, मैसेज भी छोड़ें और इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करते रहें। अगर नए हैं तो आप सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें, ज़्यादा से ज़्यादा जितनी जल्दी हो सकेगा उतनी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले प्रोवाइड हो जाएंगे। Thank you class.